Hello everyone, welcome back. High school board examination में पूछे जाने वाले कुछ इंपॉर्टेंट विज्ञान के प्रश्न हम देखेंगे जो एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। पहला क्वेश्चन दिया है कि किसी वस्तु का आभासी तथा छोटा प्रतिबिंब बनता है, किसमें बनता है? अवतल दर्पण में बनता है, उत्तल दर्पण में, समतल दर्पण में, या इनमें से कोई नहीं। इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है? इसी तरह के क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में पूछे जाएंगे। तो पहला का जो आंसर होगा वह बी है कि उत्तल दर्पण में, यानी किसी भी वस्तु का आभासी तथा छोटा प्रतिबिंब उत्तल दर्पण में बनता है। तो ऑप्शन हमारा जो बी है, बी सही है। प्रश्न नंबर दो दिया है कि एक उत्तल लेंस की क्षमता पाँच डायोप्टर है, इसकी फोकस दूरी होगी। फोकस दूरी क्या होगी? ए दे रहा है कि 20 सेंटीमीटर होगी, 50 सेंटीमीटर होगी, माइनस पचास सेंटीमीटर होगी या माइनस बीस सेंटीमीटर होगी। इसमें आपको ऑप्शन बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही है। तो इसमें जो हमारा ऑप्शन ए है, ए सही है कि 20 सेंटीमीटर होगी। प्रश्न नंबर तीन, तीन क्या दिया है कि दूरदृष्टि के कारण प्रतिबिंब बनता है। तो दूरदृष्टि के कारण प्रतिबिंब कैसा बनता है या कहाँ बनता है? तो ए दे रहा है रेटिना पर बनता है, बी दे रहा है कि रेटिना के आगे से आगे बनता है, रेटिना के पीछे बनता है, और दे रहा है कि कहीं नहीं बनता है। तो ये सभी क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जामिनेशन की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो दूरदृष्टि के कारण जो प्रतिबिंब बनता है रेटिना के पीछे बनता है, तो ऑप्शन जो हमारा सी है, सी सही है। अब क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार दे रहा है कि आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? ऑप्शन ए दे रहा है कि प्रकाश के परावर्तन के कारण दिखाई देता है, बी दे रहा है कि प्रकाश अपवर्तन के कारण दिखाई देता है, सी दे रहा है प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण, और डी दे रहा है पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण दिखाई देता है। तब इसमें कौन सा ऑप्शन सही है, आपको ऑप्शन बताना है। तो आकाश का रंग जो नीला क्यों दिखाई देता है, इसका कारण यह है कि प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण आकाश का जो रंग है नीला दिखाई देता है। तो इसलिए ऑप्शन जो हमारा सी है, सी सही है। प्रश्न नंबर पाँच, पाँच दे रहा है कि एक किलोवाट घंटा में जूल की संख्या होती है। ऑप्शन क्या है कि तीन दशमलव छः गुणे दस पर घात चार, तीन दशमलव छः गुणे दस पर घात तीन, तीन दशमलव छः गुणे दस पर घात पाँच और तीन दशमलव छः गुणे दस पर घात छः। तो एक किलोवाट घंटा में जूल की जो संख्या होती है तीन दशमलव छः गुणे दस पर घात छः। तो यह हमारा जो ऑप्शन डी है, डी सही है।
क्वेश्चन नंबर छः छः दे रहा है कि विद्युत हीटर का तार बना होता है। तो जो विद्युत हीटर होता है उसका तार किसका बना होता है? कह रहा है कि लोहे का बना होता है, टंगस्टन का बना होता है, नाइक्रोम का बना होता है या तांबे का बना होता है। इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है? आप ऑप्शन गेस कीजिए कौन सा ऑप्शन सही है कि विद्युत विद्युत हीटर का तार किससे बना होता है? तो नाइक्रोम का बना होता है। तो ऑप्शन जो हमारा सी है, सी सही है। क्वेश्चन नंबर सात सात दे रहा है कि एक गतिमान आवेशित कण उत्पन्न करता है, यानी एक गतिमान आवेशित कण उत्पन्न करता है। क्या? केवल चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है, केवल विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय और विद्युत क्षेत्र दोनों उत्पन्न करता है, और उसके बाद दे रहा है कि कोई नहीं। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है आपको छांटना है। तो इसका आंसर होगा कि चुंबकीय और विद्युत क्षेत्र दोनों उत्पन्न करता है, तो ऑप्शन सी सही है। अब क्वेश्चन नंबर आठ दे रहा है कि लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र है। तो लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र क्या है? दे रहा है P B N O three, P B N O three का whole twice, P B N O two का होल ट्वाइस और पी बी ओ। इसमें से कौन सा जो सूत्र है लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र है आपको बताना है। तो जो लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र होता है वह पी बी एन ओ थ्री का होल ट्वाइस होता है। तो ऑप्शन जो हमारा बी है, बी सही है। अगला क्वेश्चन नंबर नौ दे रहा है कि भौतिक परिवर्तन में बदलता है। क्या बदलता है? अणुओं का द्रव्यमान बदलता है, अणुओं की रचना बदलती है, अणुओं की व्यवस्था बदलती है, ये सभी बदलते हैं। तो कौन सा ऑप्शन इसमें सही है आपको छांट करके लिखना है। तो भौतिक परिवर्तन में बदलता है, तो ऑप्शन जो हमारा सी है, सी सही है कि अणुओं की व्यवस्था बदलती है। प्रश्न नंबर दस, दस दे रहा है कि शुद्ध जल का पीएच मान होगा। तो शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? ए दे रहा है शून्य, बी दे रहा है ए एक, सी दे रहा है सात और डी दे रहा है चौदह। तो इसमें कौन सा सही है? तो शुद्ध जल का जो पीएच मान होता है वह सात होता है, तो इसलिए ऑप्शन जो हमारा सी है, सी सही है। अब प्रश्न नंबर ग्यारह, ग्यारह दे रहा है कि H two S O four का जलीय विलयन का पीएच मान है। तो H two S O four का जलीय विलयन का पीएच मान कितना होगा? दे रहा है जीरो होगा, सात से कम होगा, सात होगा या सात से अधिक होगा। इसमें आपको ऑप्शन बताना है कौन सा सही है। तो जो H two S O four का जलीय विलयन का जो पीएच मान होता है वह सात से कम होता है, तो ऑप्शन जो हमारा बी है, बी सही है। प्रश्न नंबर बारह, आग बुझाने वाले यंत्र में प्रयुक्त होने वाला पदार्थ है। तो आग बुझाने के लिए जो यंत्र में प्रयुक्त पदार्थ है उसका क्या नाम है? N A two C O three है या एच सी एल है या एन ए सी एल है या सी ए सी एल टू है। अब इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है आपको बताना है। तो ऑप्शन जो हमारा ए है, ए सही है, N A two C O three होता है।
प्रश्न नंबर तेरह दे रहा है कि पीने के पानी को जीवाणुओं से मुक्त करने के लिए प्रयोग किया जाता है या उपयोग किया जाता है, क्या चीज़? बेकिंग सोडा, फिटकरी, ब्लीचिंग पाउडर या लाल दवा। तो इसका जो ऑप्शन है वह ब्लीचिंग पाउडर, इसी को विरंजक चूर्ण भी कहा जाता है, तो इसलिए ब्लीचिंग पाउडर इसका सही है, ऑप्शन सी सही है। प्रश्न नंबर चौदह, चौदह दे रहा है कि मिश्र धातु है, क्या चीज़ है? तांबा है, पीतल है, सोना है, जस्ता है। तो मिश्र धातु में क्या आता है? तांबा, पीतल, सोना या जस्ता, इसमें कौन सा ऑप्शन सही है? ए बी सी डी, इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है आपको बताना है। तो मिश्र धातु जो होता है वह पीतल होता है, तो ऑप्शन जो हमारा बी है, बी सही है। तो प्रश्न नंबर पंद्रह देखते हैं, दे रहा है कि कौन सा तत्व तनु अम्ल के साथ संयोग करके हाइड्रोजन गैस निकालता है। ऑप्शन ए है क्लोरीन, बी है तांबा, सी है जस्ता और डी है सल्फर। इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है आपको बताना है। तो जो ऑप्शन सी हमारा है यानी जस्ता, तो जस्ता सही है। प्रश्न नंबर सोलह, सोलह दे रहा है कि मृदु साबुन बनाने के लिए आवश्यक पदार्थ हैं, कौन सा आवश्यक पदार्थ है? ए दे रहा है धावन सोडा, बी दे रहा है कास्टिक सोडा पोटास और सी दे रहा है कास्टिक सोडा और डी दे रहा है खाने का सोडा। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है आपको पता करना है कि मृदु साबुन बनाने के लिए आवश्यक पदार्थ है, तो आवश्यक पदार्थ जो है वह कास्टिक पोटास होता है। अब क्वेश्चन नंबर सत्रह देखते हैं। सत्रह क्या दे रहा है कि मानव में वृक्क का कार्य होता है। तो मानव शरीर में वृक्क का क्या कार्य होता है? श्वसन या प्रोटीन संश्लेषण, हार्मोन संश्लेषण या उत्सर्जन, इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है आपको बताना है। तो मानव में वृक्क का जो कार्य होता है वह उत्सर्जन का होता है, तो ऑप्शन जो हमारा डी है, डी सही है। प्रश्न नंबर अट्ठारह, यानी रक्त का लाल रंग किस पदार्थ की उपस्थिति के कारण होता है? तो ऑप्शन कौन सा इसमें सही है? लाल यानी हिम के कारण, न्यूक्लिक अम्ल, विटामिन सी या पोटेशियम के कारण होता है, यह आपको बताना है। तो इसका जो ऑप्शन हमारा ए है कि हिम के कारण होता है। अगला क्वेश्चन दे रहा है कि पीयूष ग्रंथि पाई जाती है, पीयूष ग्रंथि पाई जाती है मस्तिष्क के अधर तल पर पाई जाती है कि मस्तिष्क के पृष्ठ तल पर पाई जाती है और सेरिब्रम पर पाई जाती है या सेरिबेलम पर पाई जाती है, इसमें कौन सा ऑप्शन सही है कि पीयूष ग्रंथि कहाँ पाई जाती है? तो ऑप्शन जो हमारा ए है, ए सही है कि मस्तिष्क के अधर तल पर पाई जाती है। अगला क्वेश्चन नंबर बीस, बीस क्या दे रहा है कि द्विनिषेचन विशेष लक्षण है। ए दे रहा है जंतुओं का है, बी दे रहा है आवृत बीजी पदार्थों का है, सी दे रहा है अनावृत बीजी पदार्थों का है और डी दे रहा है शैवालों का है। इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है कि द्विनिषेचन विशेष जो लक्षण है वह ऑप्शन जो हमारा बी है आवृत बीजी पदार्थों का है।
अब क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं। 21 क्या दे रहा है कि पृथक पृथक्करण का नियम प्रस्तुत किया था, यानी पृथक्करण का नियम किसने प्रस्तुत किया था? ए दे रहा है चार्ल्स डार्विन ने किया था, बी दे रहा है ह्यूगो डी ब्रिज ने किया था, और सी दे रहा है ग्रेगर जॉन मेंडल ने किया था, डी दे रहा है लैमार्क ने किया था। यानी पृथक्करण का नियम किसने किया था? तो ऑप्शन जो हमारा सी है, सी सही है, ग्रेगर जॉन मेंडल ने किया था। प्रश्न नंबर 22, आनुवांशिक लक्षणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक कौन पहुंचाते हैं? ऑप्शन ए दे रहा है प्रोटीन पहुंचाता है, बी दे रहा है डीएनए पहुंचाता है, सी दे रहा है आरएनए पहुंचाता है और डी दे रहा है इनमें से कोई नहीं। तो आनुवांशिक लक्षणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक डीएनए पहुंचाता है, तो ऑप्शन जो हमारा बी है, बी सही है।